अपने यूट्यूब चैनल polytechnic star में। आज के इस वीडियो में हम लोग मॉडल सेट नंबर एट करेंगे। इससे पहले हमने सात मॉडल सेट करवा चुका है। अगर वो वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, जाइएगा वहाँ से देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको फ्री पीडीएफ नोट्स वहीं पे प्रोवाइड किया जाएगा। तो चलिए आज का पहला प्रश्न देखते हैं। भारत में किस तरह के लोकतंत्र की व्यवस्था की गई? ऑप्शन नंबर ए है प्रत्यक्ष, बी अप्रत्यक्ष, सी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष, डी दोनों। कमेंट कीजिए और बताइए कि भारत में किस तरह की लोकतंत्र की व्यवस्था की गई है। तो ये पहला प्रश्न जो है इसका सही जवाब होगा, भारत में जो है प्रत्यक्ष लोकतंत्र की व्यवस्था की गई। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का दूसरा प्रश्न हम लोग देखते हैं। भारत का कान्हा राष्ट्रीय पार्क प्रसिद्ध है। भारत का जो राष्ट्रीय कान्हा पार्क है किस लिए प्रसिद्ध है? वीवीआई क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करके जवाब दीजिएगा। ऑप्शन नंबर ए होगा शेरों के लिए, बी है बाघ के लिए, सी है हिरन के लिए, डी है हाथी के लिए। तो कमेंट कीजिएगा और जवाब दीजिएगा कि भारत का कान्हा राष्ट्रीय पार्क किस लिए प्रसिद्ध है। इसका सही जवाब होगा भारत का कान्हा राष्ट्रीय पार्क जो है प्रसिद्ध है बाघ के लिए। कान्हा राष्ट्रीय पार्क बाघ के लिए प्रसिद्ध है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का तीसरा प्रश्न हम लोग देखते हैं। औद्योगिक क्रांति योजना के तहत पहले या शुरू में कौन सा उद्योग शामिल थे? ऑप्शन नंबर ए है कोयला, कपास, लोहा, बी है तांबा, मशीनें और ऊनी वस्त्र, सी है प्लास्टिक, लोह और मोटर वाहन, डी है कोयला, मैंगनीज और विमा विमानन। तो आप लोग बताइए कि औद्योगिक क्रांति योजना के तहत पहले या शुरू में कौन सा उद्योग शामिल थे? तो आप लोग को बता दें औद्योगिक क्रांति योजना के तहत पहले या शुरू में जो है कोयला, कपास और लोहा शामिल था। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का चौथा प्रश्न देखिए आप लोग, किस युद्ध के बाद जर्मनी का पूरा हुआ? कमेंट कीजिए और जवाब दीजिएगा कि किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ। ये भी भी आई है। ऑप्शन नंबर ए है क्रीमिया का युद्ध, बी सेडावा के युद्ध, सी है प्रसा और डेनमार्क का युद्ध और डी है सेडान का युद्ध। कमेंट कीजिएगा और जवाब दीजिएगा कि किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ। तो ये चौथा प्रश्न जो है इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, सेडान का युद्ध के बाद जो है जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ। कई बार ये प्रश्न पूछा गया कि जर्मनी के एकीकरण किस युद्ध के बाद पूरा हुआ। जर्मनी का एकीकरण पाँच नंबर में भी पूछता है, आप लोग याद कर लीजिएगा।
पांचवा प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे साम्यवाद के संस्थापक के रूप में माना जाता है? साम्यवाद का संस्थापक। ऑप्शन नंबर ए है लेनिन, बी है स्टालिन और सी है जेडांग और डी है कार्ल मार्क्स। कमेंट कीजिएगा और जवाब दीजिएगा कि किसे साम्यवाद के संस्थापक के रूप में माना जाता है। इसमें किसे साम्यवाद के संस्थापक के रूप में माना जाता है? कमेंट कीजिए और जवाब दीजिएगा। तो ये जो पांचवा प्रश्न है इसका सही जवाब होगा option number D, Karl Marx को साम्यवाद के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। ये वीवीआई प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, छठा प्रश्न, झारखंड के झरिया क्षेत्र में मुख्यतः क्या पाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है थोरियम, बी रेशम, सी सोना, डी कोयला। कमेंट कीजिए और जवाब दीजिए, झारखंड के झरिया क्षेत्र में मुख्यतः क्या पाया जाता है? Option number A thorium, B रेशम, सी सोना, डी कोयला। झारखंड के झरिया क्षेत्र में मुख्यतः क्या पाया जाता है? वीवीआई है। तो छठा प्रश्न जो है इसका सही जवाब होगा झारखंड के झरिया क्षेत्र में मुख्यतः जो है कोयला पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी कोयला। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग सातवां देखते हैं, राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी? ये भी प्रश्न भी भी आई है। ऑप्शन नंबर ए है ब्रिटेन, बी है भारत, सी है फ्रांस और डी है संयुक्त राज्य अमेरिका। तो कमेंट कीजिए और जवाब दीजिएगा कि राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, राजनीतिक दलों की सर्वप्रथम जो नींव पड़ी थी यह ब्रिटेन में पड़ी थी। ये वीवीआई क्वेश्चन है, आप लोग जवाब दीजिएगा जरूर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए आठवां, भारत में नीति आयोग की स्थापना हुई थी। ऑप्शन नंबर ए है 1950, बी है उन्नीस सौ इक्यावन, सी 2016 और डी 2016। सी और डी दोनों सेम ऑप्शन है, तो आप लोग कमेंट कीजिए और जवाब दीजिए कि भारत में नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी। तो ये आठ प्रश्न जो है इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, वर्ष 1950 में जो है भारत में नीति आयोग की स्थापना हुआ। वीवीआई है। नेक्स्ट देखिएगा नौवां प्रश्न, साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक थे। तो साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक कार्ल मार्क्स और एंगल्स थे। कौन थे? कार्ल मार्क्स और एंगल्स। चलिए नेक्स्ट प्रश्न दसवां देखते हैं, निम्नलिखित में व्यक्तियों में कौन लोकतंत्र में रंगभेद के विरोधी नहीं थे? ऑप्शन नंबर ए है Martin Luther King, B Mahatma Gandhi, C Olympic धावक टॉमी स्मिथ एवं जॉन कार्लस और डी है जेड गुरी। तो कमेंट कीजिए और बताइए कि कौन लोकतंत्र में रंग भेद के विरोधी नहीं थे।
तो दस प्रश्न जो इसका सही जवाब होगा, जेड गुडी जो थे यह लोकतंत्र में रंग भेद का विरोधी नहीं थे, ये वीवीआई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का ग्यारहवां प्रश्न देखते हैं। हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन थे? ऑप्शन नंबर ए है Mahatma Gandhi, B Jawaharlal Nehru, C Subhash Chandra Bose और डी है रविंद्रनाथ टैगोर। कमेंट कीजिए आप लोग और जवाब दीजिए कि हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन थे। ये वीवीआई प्रश्न है। अगर आप हमारे चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों में शेयर अवश्य कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कम से कम आप लोग पाँच पाँच दोस्तों में अवश्य शेयर करें। तो ग्यारहवां प्रश्न का सही जवाब होगा हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक महात्मा गांधी है। नेक्स्ट बारह नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में कौन सा संस्थान भारत में मुद्रा जारी करने के लिए अधिकृत है? ऑप्शन नंबर ए है Reserve Bank of India, B State Bank of India, C राष्ट्रपति, डी संसद। तो आप लोग कमेंट कीजिए और बताइए कि कौन सा संस्थान भारत में मुद्रा जारी करने के लिए अधिकृत है। तो ये बारह नंबर प्रश्न है, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है यह भारत में मुद्रा जारी करने के लिए अधिकृत है। नेक्स्ट तेरह, राजनीतिक दलों की मान्यता और उसका चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति सचिवालय द्वारा, बी प्रधानमंत्री सचिवालय द्वारा, सी निर्वाचन आयोग द्वारा, डी संसद द्वारा। आप लोग कमेंट कीजिए और जवाब दीजिएगा कि राजनीतिक दलों की मान्यता और उसका चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। तो तेरह नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, निर्वाचन आयोग द्वारा जो है राजनीतिक दलों की मान्यता और उसकी चिन्ह प्रदान किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का चौदह नंबर प्रश्न देखते हैं। कौन से संशोधन अधिनियम द्वारा सरकार का तीसरा स्तर बनाया गया? ऑप्शन नंबर ए है इकहत्तरवां संशोधन, बी है तिहत्तरवां, सी है उनसठवां, डी है चौसठवां संशोधन। तो ये चौदह नंबर प्रश्न जो है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। इकहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा सरकार का तीसरा स्तर बनाया गया। किसका? तो सरकार का तीसरा स्तर बनाया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पंद्रह नंबर प्रश्न देखते हैं। बोल्शेविक क्रांति कब हुई? ऑप्शन नंबर ए है फरवरी उन्नीस सौ सत्रह में, और बी है नवंबर 1917 में, सी है अप्रैल 1917 में, डी है जुलाई 1905 में। तो कमेंट कीजिए और बताइए कि बोल्शेविक क्रांति कब हुई। यहाँ पर ये तीन नहीं है, ये तीन मिसप्रिंट हो गया है।
तो आप लोग बताइए। तो बोल्शेविक क्रांति जो हुआ था यह नवंबर 1917 में हुआ था। कब? नवंबर 1917 में। ये भी भी आई है, पूछा हुआ प्रश्न है पाँच से छः बार। छः सोलह नंबर प्रश्न है कि हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? ऑप्शन नंबर ए है अंग्रेज, बी है फ्रांसीसी, सी है पुर्तगाली, डी है डच। कमेंट कीजिए और बताइए कि हिंद चीन पहुंचने वाला प्रथम व्यापारी कौन था। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। कौन? तो पुर्तगाली इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब और किसने की? राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना। ऑप्शन नंबर ए है गुरु गोलवलकर, बी है 1925 में के बी हेडगेवार, सी है 1926 में चितरंजन दास और डी है 1928 में लालचंद। तो आपको बता दें राष्ट्रीय स्वयंसेवक की स्थापना 1925 में के बी हेडगेवार द्वारा किया गया था। ये भी वी आई है। नेक्स्ट, इंग्लैंड में सभी स्त्री एवं पुरुषों को वयस्क मत अधिकार कब प्राप्त हुआ? ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ अड़तीस, बी अठारह सौ इक्यासी, सी उन्नीस सौ अठारह, सी उन्नीस सौ बत्तीस। तो इंग्लैंड में सभी स्त्री पुरुषों का वयस्क मताधिकार जो प्राप्त हुआ था यह 1918 ईस्वी में हुआ था। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा प्रश्न है। चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न देखिए, कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया? ऑप्शन नंबर ए है उद्योगपति वर्ग, बी है पूंजीपति वर्ग, सी है श्रमिक वर्ग और डी है मध्यम वर्ग। तो कमेंट कीजिए कि कौन सा सामाजिक वर्ग जो था वह बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया। तो ये बीस उन्नीस जो है इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी मध्यम वर्ग जो है यह बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न। बीसवां प्रश्न, प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? ऑप्शन नंबर ए है सूती मार्ग, बी है रेशम मार्ग, सी है उत्तरापथ और डी है दक्षिण पथ। तो कमेंट कीजिएगा और बताइएगा प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था। तो ये बीस नंबर प्रश्न जो है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। रेशम मार्ग के द्वारा प्राचीन काल में स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था। चलिए आगे बढ़ते हैं, इक्कीस प्रश्न देखते हैं। आर्थिक संकट के कारण यूरोप में कौन सी नई शासन प्रणाली का उदय हुआ? ऑप्शन नंबर ए है साम्यवादी शासन प्रणाली, बी है लोकतंत्र शासन प्रणाली, सी है फांसीवादी नाजीवाद शासन और डी है पूंजीवादी शासन प्रणाली।
तो इक्कीस प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, फांसीवादी नाजीवादी। आर्थिक संकट के कारण यूरोप में जो नई शासन प्रणाली का उदय हुआ था वो फांसीवादी और नाजीवादी शासन प्रणाली था। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का 22 नंबर प्रश्न हम लोग देखते हैं। किस पत्र ने रातों रात वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अपनी भाषा बदल दी? ये भी वीवीआई है। ऑप्शन नंबर ए है हरिजन, बी है बी है भारत मित्र, सी है अमृत बाजार पत्रिका और डी है हिंदुस्तान रिव्यू। तो आप बताइए कि रातों रात वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अपनी भाषा कौन बदल दी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, अमृत बाजार पत्रिका की। अमृत बाजार जो पत्रिका थे इसके वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अपनी भाषा रातों रात बदल दिए। ये पूछा हुआ प्रश्न है, कई बार पूछा हुआ है कि अमृत बाजार पत्रिका जो है वह किस चीज़ से बचने के लिए, तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए रातों रात अपना भाषा ही बदल दिया था। तेईसवां प्रश्न देखिए, किसने कहा मुद्रण जो है ईश्वर की दी गई महत्तम then है, सबसे बड़ा तोहफा है? ऑप्शन नंबर ए है महात्मा गांधी, बी है मार्टिन लूथर, सी है पैगंबर मोहम्मद और सी है ईसा मसीह। ये भी वीवीआई क्वेश्चन है, कई बार पूछा है। अगर आपके पास आप लोगों ने गाइड ले लिया होगा तो उसमें ये प्रश्न जरूर आते होंगे, कई बार पाँच से छः बार पूछा हुआ प्रश्न है। वही प्रश्न सबको मैंने एक जगह एकत्रित करके लिखा है। तो तेईस प्रश्न का सही जवाब होगा मार्टिन लूथर किंग ने कहा था। मार्टिन लूथर जो थे उसने कहा था कि मुद्रण जो है ईश्वर की दी गई महत्तम then है, सबसे बड़ा तोहफा है। ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट देखिए, सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? Option number A Haryana, B Punjab, C Bihar, D Uttarakhand. VVI है ये प्रश्न कि सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है। सही जवाब ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड में जो है सोपानी कृषि प्रचलित है। ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है। चलिए आगे बढ़ते हुए आज का पच्चीस प्रश्न देखते हैं। प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित होती है? ऑप्शन नंबर ए है पचपन परसेंट, बी है साठ परसेंट, सी है पैंसठ परसेंट और डी है सत्तर परसेंट। तो आप लोग कमेंट करिए और बताइए कि प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित होती है। तो पच्चीस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी पैंसठ परसेंट इसका सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का छब्बीस प्रश्न देखते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों में शेयर अवश्य करिएगा। छब्बीस प्रश्न, वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को कितने वर्गों में वर्गीकृत किया गया है? ऑप्शन नंबर ए है चार वर्ग में, बी है तीन वर्ग में, सी है पाँच वर्ग में, डी है इनमें से कोई नहीं।
छब्बीस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। कितने वर्गों में? तो तीन वर्गों में विभाजित किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि एनजीओ की वानिकी रिपोर्ट के अनुसार 1948 में विश्व में कितने हेक्टेयर भूमि पर वन का विस्तार था? तो इसका डायरेक्ट आंसर आप लोग देख लीजिए, 400 हेक्टेयर। ये भी प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एक एक एनजीओ ने सर्वे किया था, जो नर नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशनल जो एक होता है, उसने एक सर्वे किया। उसकी वानिकी रिपोर्ट के अनुसार 1948 में विश्व में 400 करोड़ हेक्टेयर की ज़मीन भूमि पर वन का विस्तार था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग, एक टन इस्पात बनाने में कितना मैंगनीज का उपयोग होता है? तो 10 किलोग्राम का उपयोग होता है एक टन इस्पात बनाने में। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए उनतीस प्रश्न आप लोग देखिए कि कोयले का सर्वोत्तम प्रकार कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए है एंथ्रासाइट, बी है पीट, सी है लिग्नाइट और डी है बिटुमिनस। तो कमेंट कीजिएगा और जवाब दीजिएगा कि कोयले का सर्वोत्तम प्रकार कौन सा है। कोयले का जो सर्वोत्तम प्रकार होता है यह एंथ्रासाइट होता है। एंथ्रासाइट देखिए इसको सबसे खराब होता है, घटिया सोना इसको लोग तो बोलते हैं पीट। उसके बाद आता है लिगेनाइट। नंबरिंग कर देते हैं, सबसे ज़्यादा होता है कौन, सबसे अच्छा एक नंबर पर होता है ये पीट। देखिए पीट जो आता है चार नंबर का है, एक पीट लिगनाइट, यानी कि ये ऐसे एक चार तीन दो, तो उल्टा हम लिखते लिखते हैं एक पीट लिगनाइट बिटुमिनस एंथ्रासाइट, यानी कि ये चार नंबर पे ये सबसे अच्छा होता है, तो उसके बाद ये होता है, उसके बाद ये और उसके बाद ये। तो आप लोग याद कर लीजिएगा कि कोयले का सर्वोत्तम प्रकार कौन सा होता है, तो एंथ्रासाइट। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, इनमें से कौन सा उपभोक्ता उद्योग है? तो डायरेक्ट आ गया है तो आंसर देख लीजिए, चीनी जो है, चीनी चीनी उद्योग जो है उपभोक्ता उद्योग है। मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न कई बार पूछा है, देख लीजिएगा आप लोग, अगर आपको विश्वास नहीं होता हो तो कई बार पूछा प्रश्न सब है ये। इकतीस प्रश्न है कि भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का गठन किस वर्ष किया गया? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ छियासी, बी उन्नीस सौ अट्ठासी, सी उन्नीस सौ नवासी, डी उन्नीस सौ पचासी। मैं अभी कह रहा हूँ, एक सौ एक परसेंट कह रहा हूँ, अगर ये प्रश्न अगर आप लोग छोड़ते हैं तो एग्जाम में हम बहुत याद आएंगे, क्योंकि उस समय आपको लगेगा कि ये प्रश्न हमने देखा था लेकिन याद नहीं किया था। तो आप लोग इस प्रश्न को ज़रूर से याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सारा प्रश्न यही पूछता है, पिछले बार भी हमने करवाया था इसमें से ही कुछ क्वेश्चन और उस वही क्वेश्चन कुछ इसमें ऐड किया है। तो इकतीस का सही जवाब जो होगा, भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का जो गठन हुआ था यह उन्नीस सौ छियासी में हुआ था।
नेक्स्ट बत्तीस, पायराइट किस प्रकार का खनिज? ऑप्शन नंबर ए है धात्विक, बी है अधात्विक, सी है परमाणु, डी है ईंधन। कमेंट कीजिए, जवाब दीजिए। तो बत्तीस का सही जवाब होगा पायराइट जो है एक धात्विक खनिज है। कैसा खनिज है? तो धात्विक, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार की नगरीय आबादी कितनी थी? तो इसका डायरेक्ट आंसर देख लीजिए, दस दशमलव पाँच प्रतिशत थी। कितना? दस दशमलव पाँच प्रतिशत, यानी पूरा भारत का दस दशमलव पाँच प्रतिशत था। चौंतीस प्रश्न देखिए, संघ सरकार का उदाहरण कौन है? ऑप्शन नंबर ए है अमेरिका, बी है चीन, सी है ग्रेट ब्रिटेन, डी है इनमें से कोई नहीं। कमेंट कीजिए। अगर आप हमारे चैनल polytechnic star पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। तो संघ सरकार का उदाहरण कौन है? यह अमेरिका है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब होगा। संघ सरकार का उदाहरण अमेरिका है। नेक्स्ट पैंतीस नंबर, भारतीय लोकतंत्र में सत्ता के विरुद्ध जन आक्रोश किस दशक से प्रारंभ हुआ? ये वीवीआई है तो डायरेक्ट मैं इसका आंसर बता रहा हूँ। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, 1970 के दशक के बाद भारतीय लोकतंत्र में सत्ता के विरुद्ध आक्रोश प्रारंभ हो गया था। उसके बाद ही तो संपूर्ण क्रांति जो जयप्रकाश नारायण जी द्वारा किया गया था, सबसे बड़ा आंदोलन। छत्तीस प्रश्न, चिपको आंदोलन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है पेड़ बचाने से, बी है आर्थिक शोषण की मुक्ति से, सी है शराबखोरी के विरुद्ध आवाज से, और डी है कांग्रेस पार्टी के विरोध से। तो छत्तीस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। चिपको आंदोलन जो है पेड़ बचाने से संबंधित है। सुंदरलाल बहुगुणा का जो प्रयास था पेड़ बचाने का ही था। सैंतीस, तारी विरोध आंदोलन की निम्नलिखित में किस प्रांत से शुरू किया गया? ये तो ये भी बहुत ज़्यादा भी है। ऑप्शन नंबर ए बिहार से, बी उत्तर प्रदेश से, सी आंध्र प्रदेश से, डी तमिलनाडु से। कमेंट कीजिए, जवाब दीजिए। तो तारी विरोध आंदोलन जो है आंध्र प्रदेश राज्यों से शुरू हुआ है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब है। नेक्स्ट देखिए अड़तीस, राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी? सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा ग्रेट ब्रिटेन। आज बीएससी का एग्जाम था, कुछ बच्चे ने मुझे क्वेश्चंस भेजे थे कि सर बना के भेजिएगा, तो मैंने बना के भेजा था। तो उसमें ये ऑप्शन नंबर ए पूछा हुआ क्वेश्चन है। बीएससी में जो बीए का एग्जाम था एलएनएमयू वाला में, उसमें ये क्वेश्चन पूछा हुआ था। मुझे पॉलिटिकल साइंस का था तो बोले कि सर बना के थोड़ा भेजिएगा, तो कुछ बच्चे भेजे थे तो मैंने भेजा था। ये प्रश्न आया हुआ था उसमें, तो पूछिए कि किस लेवल का ये क्वेश्चन है, और पूछता आप लोग में भी। गठबंधन की सरकार बनाने की महानतम संभावना किस प्रकार की दलीय व्यवस्था में रहती है? ऑप्शन नंबर ए एक दलीय, बी द्विदलीय, सी बहुदलीय व्यवस्था, डी इनमें से कोई नहीं।
तो उनचालीस प्रश्न का सही जवाब होगा गठबंधन सरकार की सरकार बनाने की जो महानतम संभावना होती है वह होती है ऑप्शन नंबर सी जो है बहुदलीय, यानी कि दो या दो से अधिक दल को मिला के जो बनाता है उसमें होती है। चलिए आज का चालीस प्रश्न देखिए, टोटल पचास प्रश्न ही करेंगे हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय दल नहीं है? तो इसमें राष्ट्रीय दल जो है लोक जनशक्ति पार्टी जो है यह राष्ट्रीय दल नहीं है। नेक्स्ट इकतालीस, इनमें से किस देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? ऑप्शन नंबर ए अमेरिका में, बी चीन में, सी भारत में, डी इनमें से कोई नहीं। तो कमेंट कीजिए और जवाब दीजिए कि इसमें किसमें मिश्रित अर्थव्यवस्था है। तो इकतालीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, भारत में जो है मिश्रित अर्थव्यवस्था है। वीवीआई प्रश्न है। इनमें से किसे पिछड़ा राज्य कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए है Punjab, B Kerala, C Bihar, D Delhi. तो बिहार को हम लोग को पिछड़ा राज्य कहा जाता है। चलिए तैंतालीस प्रश्न, अगर आप हमारे चैनल polytechnic star पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों में शेयर करें। तैंतालीस प्रश्न, शेयर बाजार का नियामक संस्था कौन है? तो शेयर बाजार का जो नियामक संस्था है यह कौन है? सेबी, इसको पढ़ते हैं हम लोग सेबी। सेबी अंग्रेजी में ये सेबी है और हिंदी में ऐसे रहेगा तो ये दीजिएगा। हिंदी में भी कभी-कभी कंफ्यूज करने के लिए दे दिया जाता है, तो आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना है। चौवालीस प्रश्न, इनमें से कौन संस्थागत वित्त का साधन है? ऑप्शन नंबर ए व्यापारी, बी रिश्तेदार, सी व्यावसायिक बैंक, डी महाजन। आप लोग WhatsApp group में ज्वाइन हो जाइएगा, लाइव खत्म होगा उसके आधा घंटा बाद आप लोग को पीडीएफ हम भेज देंगे। तो कौन सा संस्थागत जो है वित्त का साधन नहीं है? तो चौवालीस का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी व्यावसायिक बैंक जो है यह संस्थागत वित्त का साधन नहीं है। चलिए छह प्रश्न और बचे। पैंतालीस, भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? तो भारत की वित्तीय राजधानी मुंबई को कहा जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट, इनमें से कौन एक बीमारू राज्य नहीं है? ये आप लोग जवाब दीजिएगा। Option number A Bihar, B Madhya Pradesh, C Karnataka, D Odisha. इसमें कौन बीमारू राज्य नहीं है? देखिए नहीं की बात है। तो छियालीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी कर्नाटक जो है यह बीमारू राज्य नहीं है। सबसे साक्षरता दर यहीं पे है अधिक, सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा लोग यहीं पे है। सैंतालीस, वैश्वीकरण का मुख्य अंग कितने हैं? ऑप्शन नंबर ए एक, बी दो, सी पाँच, डी चार। कमेंट कीजिए, जवाब दीजिएगा। तो वैश्वीकरण का जो मुख्य अंग होते हैं वह चार होते हैं। कितने होते हैं? चार। ये भी भी आया है, रट लीजिएगा आप लोग।
तीन प्रश्न और, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब किया गया? ये भी प्रश्न देखे हैं, आज बीए का जो एग्जाम चल रहा था तो उसमें पूछा हुआ था, क्योंकि मेरे पास क्वेश्चन आया था तो मैंने दोस्तों मतलब जो है भेजा था कि स्टूडेंट लोग कि सर बना के भेजिएगा, तो मैंने भेजा था कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई। जब अगर आप लोग का भी आता है तो आप लोग को भी हम भेजेंगे, आप लोग टेंशन नहीं लेना है। तो अड़तालीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ छियासी जो है भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम घोषणा हुई। इसीलिए आप लोग कम से कम पाँच पाँच दोस्तों को अवश्य जोड़ें। उनचास है कि स्वर्ण भाषणों की परिशुद्धता को सुनिश्चित करने वाला किसे मान्यता प्राप्त चिन्ह होता है? तो जो स्वर्ण भूषण होता है, स्वर्ण भूषण यानी कि जो सोना चांदी होता है उसकी शुद्धता निश्चित करने के लिए किसे मान्यता प्राप्त है? तो हॉल मार्क जो है, हॉल मार्क, ये सही जवाब होगा, hallmark, option number B. Next देखिए आज का लास्ट प्रश्न, निम्नलिखित नदियों में किसे बंगाल का शोक कहा जाता है? तो देख लीजिए, दामोदर नदी जो है इसे बंगाल का शोक कहा जाता है और कोसी को बिहार का शोक कहा जाता है। दोनों प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, पूछा हुआ प्रश्न है आप कि बंगाल का शोक किसे कहा जाता है? तो दामोदर, बिहार का शोक कोसी, याद कर ही लीजिएगा। तो आशा करती है आपको ये वीडियो जो LIVE CLASSES के क्वेश्चन थे अच्छे लगे होंगे। अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए। आप लोग को भी एग्जाम में हेल्प किया जाएगा, पूरा हेल्प किया जाएगा, तो इसीलिए शेयर जरूर कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लीजिए वहीं।